खुशामदीद my listeners. I am your's Narrator and today I am going to start a new novel named as Meri Rooh Mein Utr Zara Azkalam Anaya Ahmed on the request of my listener Red Rose. So let's start it. Class में धूम मची हुई थी। कोई ग्रुप बातों में मशरूफ़ था, कोई ग्रुप गाने गा रहा था। पढ़ाकू बच्चे कान लपेटे पढ़ने में मशरूफ़ थे। तभी वो अंदर दाखिल हुई थी। पिंक कुर्ते और ट्राउज़र में हिजाब लपेटा हुआ था, आंखों पर ग्लासेस चढ़ाए हुए थे, जो उसकी क्यूटनेस में और भी इजाफा करते थे। शोल्डर पर बैग था और खुशगवार मूड में अंदर दाखिल हुई थी और ऊंची आवाज़ में सबको शोखी से हेलो कहा था। सारी क्लास ने आवाज़ के ताकुब में दाखिल होते को देखा था और सबने गर्म जोशी से जवाब दिया था, सिवाय चंद एक। माहम भी उनमें शामिल थी। नेक्स्ट सेमेस्टर के बाद आज सब मिले थे और ये तो उनकी क्लास की एक शरारती तरीन लड़की थी। वो सबसे हेलो करती अपने टोले की तरफ चली गई थी, जो सेकंड रो में बैठा हुआ था। सबसे उछलते हुए हाथ मिलाते हुए वो अपनी अज़ली पुरजोश अंदाज में मिली थी। सलाम करो लड़की, मुकद्दस ने उसकी आँख उस उसे आंखें निकालते हुए हमेशा की तरह नसीहतें की थी और उसने जानबूझ के ही मुकद्दस से हेलो कहा था, क्योंकि वो उसके छेड़ने से वाकिफ छिड़ने से वाकिफ थी। उसने हंसते हुए उसके उभरे उभरे गालों को छुआ था। सारे ग्रुप में मुकद्दस का वजूद ज़्यादा भारी था, बकौल रबाब मुश्तबा के। और बदतमीज़, तुम तो भूल ही गई थी मुझे, किसी मीम में भी टैग नहीं किया। निशा सोशल मीडिया की दीवानी का एतराज़ हाजिर था, क्योंकि ये अपने नए क्रश को स्टॉक करने में मशरूफ़ थी। ये आवाज़ फ़िज़ा की थी। फ़िज़ा, पेट की हल्की औरत, रबाब उसकी तरफ खौफनाक तेवर समेत बढ़ी थी। अरे अरे, आते ही खून खराबा, सुकून से एक मिनट बैठ लो। मनाहिल ने सबको घूरा था और रबाब को पकड़कर उसकी सीट पर बैठाया था। इन छह लड़कियों का ग्रुप इंटर से था। अब वो बीबीए को बीबीए के फोर्थ सेमेस्टर में आ चुकी थी। रबाब, मुकद्दस, नेहा, मनाहिल, निशा और फ़िज़ा। अब वो पूरी तरह से गप्पों में मशरूफ़ हो गई थी और एक दूसरे से एक एक पल की बातें शेयर हो रही थी।
यूनिवर्सिटी के अहाते में गाड़ी आके रुकी थी। चंद सेकंड बाद वो बाहर निकला था। आंखों पर ग्लासेस चढ़ा था, ब्लैक सूट पहने हुए था, हाथ पे घड़ी बांधी हुई थी, बालों को नफासत से संवारा गया था, चेहरे पर एक संजीदगी थी जो उसकी तबीयत का खासा था, मगर माथा किसी भी किस्म के बल से पाक था। गाड़ी को लॉक किया, एक हाथ में फोल्डर था, एक स्टाइल से अपने कोट का दूसरा बटन ठीक करते वो अपनी मखसूस शाहाना चाल चलता आगे बढ़ा था। कई लोगों की नज़र का मरकज़ बना था वो। वो सीधा चलते हुए जा रहा था, हर तरफ से बेनियाज था। ये बेनियाजी उसकी तबीयत का हिस्सा थी। पॉकेट से सेल निकाला और नंबर मिला के कान को लगाया था। अपने आने की इतला देते वो लॉबी की तरफ बढ़ा था। रास्ते में वाव जैसे कमेंट्स भी उसके कानों में पड़े थे, मगर उसको कोई फ़र्क ना पड़ता था। डायरेक्टर के रूम में दाखिल हुआ था, जहां चंद और लोगों से मुलाकात के बाद वो बाहर निकला था और अब डिपार्टमेंट का रुख किया था। हर तरफ शोर व गुल था। कोई कैफ़े की तरफ जा रहा था तो लैब की तरफ, कोई लैपटॉप उठाए टीचर्स के पीछे भाग रहा था तो कोई गर्लफ्रेंड्स के पीछे। वो कॉरिडोर में एंटर हुआ था और दो कमरे छोड़कर राइट साइड के तीसरे कमरे के आगे रुका। Room number one hundred and one. अंदर दाखिल हुआ था। अंदर उधम मचा हुआ था। उसके उसे आते देख जो जहां था वहीं थम गया था। एक सेकंड तो माहौल पे साकूत तारी रहा। फिर सबको होश आया था उसको डाइस की तरफ बढ़ता देख के और उसके हाथ में फोल्डर देख के सब अपनी नशिस्तों की तरफ लपके थे। इसी दौरान अगर किसी को होश न था तो वो थी रबाब मुज्तबा मलिक। उसे यूनिवर्सिटी का हर टीचर जानता था और उसकी शरारतें पे भी उसको डांट ना पड़ती थी, कभी कभी हल्की फुल्की पड़ भी जाती थी। सब लोग खड़े हो गए थे उस नए बंदे को देखकर, मगर रबाब अपने काम में लगी थी। वो अपने बैग से रबर डॉग निकाल चुकी थी जिससे सीटी की मुख्तलिफ आवाज़ें निकलती थी। ना सिर्फ निकल निकाल चुकी थी बल्कि अपने से आगे बैठी क्लास फेलोज़ की सीट पर रख चुकी थी, बहुत सफाई से कि किसी को पता भी न चले। अपने दाईं तरफ बैठी मुकद्दस बकौल उसके कद्दू की सीट पे भी एक रखी थी और बाईं तरफ बैठी फ़िज़ा की सीट पे। कुल मिला के पांच लोगों की सीट्स पर रख के हाथ झाड़ती वो अब सामने मुतवज्जा हुई थी। सब यूं ही खड़े थे। ये काम उसने कोई कोई तीस सेकंड से भी कम वक्त में किया था। अब खुद भी खड़ी हुई थी और सामने देखा जहां एक अजनबी चेहरा था। वो हैरान हुई उसको देख रही थी। ये तो वही था ना? वो सामने चेहरे पर नागवारी लिए खड़ा क्लास का डिसिप्लिन देख रहा था। क्लास में अब खामोशी थी। सिट डाउन एवरीवन, उसने कहते हुए एक नज़र क्लास पर डाली थी। रबाब उसको यहाँ देख के हैरान थी। उसे तो ये ही यही था कि कोई पुराना टीचर होगा, मगर उससे पहले कि वो संभलती या कुछ करती, सीटी की मुख्तलिफ धुनें गूंजी थी। क्लास में खामोशी की वजह से आवाज़ ज़्यादा महसूस की जा सकती थी। टी टू टी टू ऐसे ही बेहंगम आवाज़ें थीं। सबको हंसी का दौरा पड़ा था। रबाब तो अब हंस भी ना पाई थी। जिनकी सीटियों से आवाज़ जिनकी सीटों से आवाज़ें आई थी, उन्होंने फ़ौरन से उठ के वो डॉग्स उठाई थी। क्वाइट, वो दहाड़ा था। उसका गुस्सा देख के सब खामोश हो गए थे और रबाब भी अपनी सीट पर बैठी थी। अब वो पीछे को अब वो छिपने की कोशिश में थी। Who did this? Hurry up, tell me, वो गुस्से से बोला था और क्लास को घूरते हुए कहा था। रबाब को कुछ समझ न आई थी। ना समझी में उसने अपना हाथ उठा दिया था। सबने उसे घूर के क्या ज़रूरत थी ये बताने की। Stand up and get out from my class, Irtaza ने उसको कहा था खूंखार नज़रों से घूरते हुए। सर एक्चुअली, उसने अपनी वजाहत में कहने को मुंह खोला था। I said leave now, वो एक बार फिर दहाड़ा था। उससे भी अब मज़ीद बर्दाश्त न हुआ और वो अपना बैग उठाए एक मिनट की ताखीर किए बिना नम आंखों से बाहर भागी थी। उसकी फ्रेंड्स अफसोस से बैठी हुई थी। आज से पहले भी वो ऐसी कई शरारतें कर चुकी थी, मगर किसी टीचर ने इतना बुरा ना डांटा था। अस्सलाम वालेकुम, my name is Irtaza Haider, I am your new instructor, Irtaza ने अपना तारुफ कराया। May I ask something? एक आवाज़ पर इर्तज़ा ने सर उठा के देखा था। वो आवाज़ माहम की थी, जो रबाब की इंसल्ट पे दिलो जान से खुश हुई थी। यस श्योर, उसने अपने प्रोफेशनल लहजे में कहा था। सर आपकी एजुकेशन? माहम ने उसके चेहरे को देखते हुए पूछा था। M B A. I think this is enough, Irtaza बोला था। बट मैं एक चीज़ पहले दिन ही क्लियर करता जाऊं, मुझे डिसिप्लिन चाहिए क्लास में। आज तो पहला दिन था सो इग्नोर कर रहा हूँ, but next time be careful. और आज जो क्लास में हरकत हुई है वो आइंदा ना हो, वो कहते हुए लेक्चर देने को मुड़ा था। क्लास ख़त्म होने से दस मिनट पहले उसने लेक्चर ख़त्म किया था और सबसे अब वो इंट्रोडक्शन ले रहा था। यूं पहली क्लास का इख्तिताम हुआ था। नेक्स्ट सीन। चौदह साल की बच्ची आंखों में आंसू लिए पिलर की ओट से ये दिल दहलाने वाला मंजर देख रही थी। कभी खुद भी पिलर की ओट में छुप जाती थी और कभी अपने सात साला भाई की आंखों पर हाथ रख के उससे ये मंजर मख्फी रखने की कोशिश करती थी। कितना जानलेवा मंजर होता है जब अपने खून के रिश्ते ही माँ का खून करते हैं। दिल करता है कि साँसें ही थम जाएँ। सामने मंजर में कोई और लोग न थे बल्कि उसका सगा बाप था जो कि अपनी नई बीवी आने की खुशी में पुरानी बीवी पर चीख रहा था, उसे धुतकार रहा था और इस बच्चे की माँ हारे हुए जुआरी की तरह सर झुकाए खड़ी थी। किस्मत भी कभी कभी बहुत कारी वार करती है। शहरुख कटती महसूस होती है, सांसों की डोर टूटने लगती है। यूँ लगता है कि जैसे अब बस सांसों का सफ़र ख़त्म हो चुका है, मगर नहीं, अभी हुक्म हुक्म इलाही ही नहीं आया था। Next scene. Malik construction and enterprises के सामने ब्लैक लैंड क्रूज़र आके रुकी थी। इस कंपनी का शुमार Dubai के टॉप लिस्ट कंपनीज में होता था। एक बुलंद व बाला इमारत जिसके अंदर बाहर शीशे का ही काम था। ड्राइवर बाहर निकला और दरवाज़ा खोला। लाइट ग्रे कलर के सूट में लाइट ब्लू कलर की शर्ट, मैचिंग टाई, हाथ में महँगी घड़ी थी। आँखों पर ग्लासेस चढ़ाए हुए थे, नफासत से बाल सजे हुए थे। दराज कदो कामत वो वजिया सा मर्द एक खूबसूरत अरबी ही मालूम हो रहा था। अस्सलाम वालेकुम सर आरिब। उसका मैनेजर जो उसको देखते हुए फ़ौरन उसकी तरफ बढ़ा था। वालेकुम अस्सलाम। आरिब मलिक ने सलाम का जवाब दिया था और अंदर को कदम बढ़ा दिए थे। और मैनेजर हम्माद मामूल के मुताबिक उसको उसको अहम बातों से आगाह करने लगा था। वो क्लास डोर वो ग्लास डोर से अंदर गए थे जो ऑटोमेटिक था। अंदर गहमा गहमी थी, हर किसी को जल्दी थी क्योंकि उनको अपने boss का मिजाज पता था, जो कि किसी काम में कोताही बर्दाश्त न करता था और वक्त की पाबंदी न करने वालों से उसको सख्त चिढ़ थी। काम के मामले में वो बहुत स्ट्रिक्ट था। हर कोई जल्दी में था, boss को देख के सब सलाम कर रहे थे। वहाँ ईस्टर्न ड्रेस में मौजूद उसकी गैर मुल्की सेक्रेटरी लारा उसको देख के उसकी तरफ आई थी, हाथ में टॉप और फाइल्स लिए। गुड मॉर्निंग मिस्टर आरिब, उसने कहा था। गुड मॉर्निंग, आरिब ने जवाब दिया था। अब हमाद का काम यहाँ तक ही था, वो अपने ऑफिस की तरफ मुड़ गया था। इस कंपनी के तीन फ्लोर थे और हर फ्लोर में आरिब के लिए तीन ऑफिस थे, मगर वो सेकंड फ्लोर वाले ऑफिस में ही होता था। अब वो लिफ्ट की तरफ बढ़ रहा था और लारा भी साथ थी। वो उसको आज के शेड्यूल बता रही थी कि किस किस के साथ मीटिंग्स थीं, कौन कौन से प्रोजेक्ट में कितना काम हो चुका है और कितना बाकी है, कौन सा न्यू प्रोजेक्ट साइन करना है, किस किस से मिलना है, कौन कौन सी अहम ईमेल्स हैं। इस तरह की सारी अहम बातें। सेकंड फ्लोर पर जाके वो लिफ्ट से निकला था और सीधा ऑफिस में गया था। कुछ देर बाद लारा भी डोर को धकेलते अंदर दाखिल हुई थी। आरिब अपने चेयर पर आ गया था और ज़रूरी ईमेल्स चेक करने लगा था। सर, आपसे दस मिनट बाद मीटिंग है, लारा ने इंग्लिश में ही उसे बताया था। उसने अहम वाला और उसने हम्म बोला और हुनूज़ काम में मशरूफ़ रहा। आरिब ने कहा था, Okay you can go now, I will be there. और कॉफ़ी उठा के पीने लगा था जो लारा बना के उसके टेबल पर रख चुकी थी। Arib Irtiza Malik, owner of Malik construction and interior design. उसने थोड़े ही अरसे में अपने बिजनेस को इस्टेब्लिश करके अपनी काबिलियत से सबको हैरान कर दिया था। आज यहाँ की बड़ी बड़ी कंपनीज उनके साथ प्रोजेक्ट करने की ख्वाहिशमंद थी। आरिब की पहली तरजीह पाकिस्तान पाकिस्तानियों को अपनी कंपनी में रोज़गार देने की थी, क्योंकि वो जानता था कि उसके मुल्क की मिट्टी बहुत ज़रख़ेज़ है, मगर मौक़ों की किल्लत है। यही वजह थी कि उसकी कंपनी में ज़्यादातर लोग पाकिस्तानी ही थे। हमाद इसका मैनेजर भी इस्लामाबाद से था। यहाँ का बिजनेस टाइकून था Arib Irtiza Malik. Next scene. वो चारों सर के जाते ही रबाब की तलाश में भागी थी। किधर चली गई ये लड़की? मनाहिल ने परेशानी से इधर उधर देखते हुए कहा था, जो कहीं नज़र नहीं आ रही थी। कैफ़े में होगी, मुकद्दस ने कहा था। तुम्हारे दिमाग में बस खाने पीने की चीज़ें और जगहों के नाम ही होता है, फ़ज़ा ने उसे घूरते हुए कहा। उन्होंने तुम दोनों ओहो, तुम दोनों तो चुप करो। चलो, वो पिछले साइड वाले गार्डन में होगी, निशा ने इन सबको चुप करवाते हुए कहा था। वो जानती थी जब भी उसका मूड ख़राब हो तो वो डिपार्टमेंट के इस हिस्से की तरफ आती है जहां रश कम होता है। यहाँ छोटा सा एक गार्डन था। सब जल्दी से उसकी तरफ बढ़ी थी। वो वाकई ही बैग आगे रखी वहां बैठी हुई थी। वो वाकई ही भाई का फ्रेंड ही था। मगरूर, नाकचढ़ा, बेमरव्वत इंसान। इंसान ने पहचानने तो दूर बेइज्जती ही कर दी। मैं जाके भाई को बताऊंगी, वो रुहासी होते बड़बड़ाई थी। ओए, क्या बोल रही है? मुकद्दस ने उसके पास बैठते हुए कहा था। कुछ नहीं, तुम लोग क्यों आ गए अपने चहीते सर की क्लास से? रबाब ने उसको आंख निकालते हुए कहा था। सब हंस पड़ी थी। हंसो मत, रबाब ने उनको घूरते हुए कहा था। यार वैसे क्या पर्सनैलिटी है ना सर की, वाह, एकदम हीरो लग रहे थे, निशा ने कहा था। निशा दफ़ा हो जाओ यहाँ से, अपना सरनामा लेके। मैं हरगिज़ कल से इनकी क्लास में नहीं आऊँगी। भला ये क्या बात हुई, एक शरारत ही तो की थी, डांट देते, मगर क्लास से ही निकाल दिया। मैं डायरेक्टर से बात करूंगी। रबाब को अपनी बेइज्जती हजम न हो रही थी।
यार, क्यों बात को बढ़ा रही हो? वो टीचर हैं हमारे तो वो डांट सकते हैं। और वैसे भी ये उनका पहला दिन था तो you know बच्चों को भी तो कंट्रोल में रखना होता है ना। शायद इसीलिए वो रूड हुए हों। मनाहिल ने उसको ठंडा करते, करने की दलील दी थी। मुझे कुछ नहीं पता। मैं ड्राइवर को कॉल, मैंने ड्राइवर को कॉल की है, वो आधे घंटे तक आ जाएगा, मैं वापस घर जा रही हूँ। वो माहम पता है कितना हंस रही थी और तुम्हें बहुत तुम्हें बहुत पता है कि उनका पहला दिन था। साथ ही उसने मनाहिल को घूरा था। हाँ तो आज से पहले कभी यूनी में नज़र आए थे क्या? तो इसका यही मतलब हुआ ना, आज उनका फ़र्स्ट डे था। मनाहिल ने मुँह चढ़ाते हुए कहा था। सबको मना करते करते भी वो नेक्स्ट लेक्चर लिए बगैर एक घंटे तक जली भुनी घर आ गई थी, क्योंकि सर इर्तज़ा के लेक्चर के बाद वो वाली स्लॉट, वो वाली क्लास फ्री थी। उसके बाद लेक्चर था। वो जलती भुनती गाड़ी से निकल के घर के अंदरूनी हिस्से में दाखिल हुई थी। सामने ही तख्त पे बीजान बरामद थी। टीवी लाउंज को खूबसूरती से सजाया गया था। दीवारों पे खूबसूरत सी पेंटिंग, खूबसूरत सा पेंट था और पेंटिंग्स भी लगी हुई थी। एक तरफ़ तख्त पड़ा हुआ था और दाएँ बाएँ लग, लग्जरी सोफे पड़े हुए थे। सेंटर में एक टेबल पड़ी हुई थी। रबाब जब अंदर दाखिल हुई तो बीजान पोती का चेहरा देख के अंदाज़ा लगा चुकी थी कि आज फिर कुछ करके आई है। आज किसकी इज़्ज़त उतार आई हो? बीजान ने वहाँ से ही आवाज़ लगाई थी। वो पहले ही जली हुई थी। लाउंज में बैठे लोगों पे भी ध्यान न दिया था कि कौन है कौ, कौन कौन यहाँ है। गुस्से में वो ऐसी ही हो जाती थी। आज उतरवा के आई हूँ, इसलिए मुझे छेड़े भी मत। वो कहते हुए सीढ़ियों की तरफ़ बढ़ी थी जो ऊपर वाले पोर्शन में जाती थी। उसका कमरा ऊपर ही था। पता तो जा कौन जिगरे वाला भेजा है अल्लाह ने। भी जान कब कम थी। था एक प्रोफेसर खड़ूस। याद मत करवाएँ मुझे वो। वो रुके बगैर कहती सीढ़ियाँ फलांग गई थी। खड़ूस कहने पे सामने सोफे पर बैठे इर्तज़ा हैदर को मशरूब पीते अछूका लगा था, क्योंकि वो इस हस्ती का दीदार कर चुका था, बात की समझ भी आ चुकी थी। संभल के बेटा, बिल्किस बेगम रबाब की माँ ने कहा था। जी I am okay. Irtaza सीधा होके बैठा था, आखिर को अभी अभी तारीफ़ सुनी थी अपनी। अरे बेटा, तुम इस लड़की को पूछो मत।
पूरी झल्ली है। हर टाइम किसी न किसी को आगे लगाया होता है, मगर आज लगता है कुछ उल्टा मामला करवा आई है। बी जान ने कहा था। माँ जी, बिल्किस बेगम ने उनको टोका था और शर्मिंदगी के साथ इर्तिज़ा की माँ को देखा था। बी जान कभी कभी रबाब के साथ बच्ची बन जाती थी, कभी क्या हमेशा ही। माशाअल्लाह बहुत प्यारी बच्ची है, फहमीदा इर्तिज़ा की मदर बोली थी। उसे दरअसल पता नहीं चला आप लोगों की आमद का। बुला के लाती हूँ, बिल्किस बेगम ने शर्मिंदा होते हुए कहा था। कोई बात नहीं भाभी, बच्ची है, थकी आई होगी, आराम करने दें। अब तो आना जाना लगा ही रहेगा, अब तो हम चलते हैं, काफ़ी टाइम हो गया है, फहमीदा ने कहा था। थक के आई है कि कारनामे करके आई है, इर्तिज़ा ने सोचा था। जी आंटी, फिर मुलाकात होगी, इर्तिज़ा ने भी इजाज़त चाही थी। क्यों नहीं बेटा, अब तो आना जाना लगा रहेगा, अपने आगे झुके प्यार लेते इर्तिज़ा को थपकते हुए बीजान ने कहा था। यूं वो लोग वापस हो लिए थे। माशाअल्लाह बहुत सादतमंद बच्चा है, अल्लाह तरक्कियाँ दे, कामयाब करे, बीजान ने दिल से दुआ दी थी। जी माशाअल्लाह, मुझे रबाब की बहुत फ़िक्र है, मजाल है जो आम लड़कियों की तरह रह ले। इर्तिज़ा और आरिब की दोस्ती बहुत पुरानी थी। जब आरिब पाकिस्तान था तो उसका हवेली में आना जाना लगा रहता था। सिर्फ वो एक था जिसको हवेली के अंदर आने की इजाज़त थी, क्योंकि वो एक बेहद सुलझा लड़का था। वो आरिब समेत मुल्क मलिक और बाकी हवेली वालों को भी पसंद था। आरिब के दुबई जाने के बाद उसने हवेली आने जाना बंद तो कर दिया था, मगर आरिब से वैसी ही दोस्ती कायम थी। मलिक साहब के साथ भी उसका राब्ता था। आरिब के चूँकि दोस्त बहुत कम थे और ये उन सब में से अच्छे अच्छा था, इसीलिए भी ये सुलझा हुआ लड़का मलिक साहब को पसंद था। यूनिवर्सिटी के बाद इर्तिज़ा की जॉब कराची हो गई थी, सो वो अपनी फैमिली को भी साथ ले गया। बाप का तो इंतकाल हो चुका था। अब उसने अपना ट्रांसफ़र यूनी के इस्लामाबाद वाले कैंपस में करवा के जॉब इस्लामाबाद अपने आबाई शहर में करवा ली थी। आज भी फहमीदा के बेहद इसरार पर वो उनके उनके यहाँ आया था, जो काफ़ी दिनों से उसके पीछे लगी हुई थी, मगर इस शोला ज्वाला से टकराव की उम्मीद न थी। कुछ देर पहले तो यूनी छोड़ के आया था। वैसे तो वो उसे जानता था, सबकी बातों में उसका जिक्र होता था, ख़ास कर आरिब की तो ये जान थी। आज भी उसे देख के वो हैरान हुआ था, क्या इत्तेफाक था, मगर उसने उसे कोई ऐसा तासुर ना दिया था कि वो उसे पहले से जानता है, मगर रबाब को ये बात और चिढ़ा गई थी।
नेक्स्ट सीन। सारे मोहल्ले में ये खबर फैल गई थी जमशेद की शादी की। एक नहीं खबर सबके हाथ लग गई थी। दो चार औरतें तो बाकायदा घर आई थी मुबारकबाद देने, साथ जमशेद की बीवी देखने और फरीहा पहली बीवी से हमदर्दी करने। तीनों काम एक साथ करने का इरादा लिए वो जमशेद के घर आई थी। नीलम बेगम अभी तैयार शैयार होके छोटे से सहन में रखी हुई इकलौती चारपाई पे आन बैठी थी। सुर्ख जोड़े में मुंह पे मेकअप लादे। अरे वाह जमशेद, बड़ी प्यारी दुल्हन ढूंढ लाया तू। ये थी मोहल्ले की सकीना खाला। अरे खाला, बस किस्मत की बात है, रब सोहने दा करम है समझ लो। जमशेद ने नए कारनामे पे दाद समेटी थी। वो तो ठीक है भैया, मगर इसका एक जवान जहान बेटा भी है साथ। मैंने सुना था, मोहल्ले की कोई औरत जिक्र कर रही थी। समीना जो उनकी हमसाई थी वो बोली। नीलम ने आंख उठाकर अब सवाल करने वाली को देखा था। तो बहन तुम्हारे बच्चे भी तो हैं ना? ऐसे ही मेरा बच्चा भी है, नीलम ने फट जवाब दिया था। अलबत्ता जमशेद गड़बड़ाया। वो नहीं चाहता था कि कोई बदमज़गी हो। अरे छोड़ें आप लोग। अली देखो बहन किधर है, उसे बोलो मेहमान आए हैं, कोई चाय पानी का इंतज़ाम करे। जमशेद ने दरवाजे में खेलते हुए अली को पुकारा था। वो सर हिलाता बहन की तलाश में निकला था। हाँ हाँ, हम तो मुंह भी ज़रूर मीठा करेंगे। तभी हमीदा खाला दरवाजे से कहती दाखिल हुई थी। तभी वो गिलासों में बोतल डाले ट्रे में रखती हुई बाहर आई थी और सबको देने लगी थी। अरे मुबारक हो तुम्हें नाबी। समीना ने बोतल का गिलास पकड़ते हुए उसे मुबारकबाद दी थी। नाबी की आंखों में पानी उमड़ा आया था। अजीब लोग थे ये, कैसी कैसे किसी को मुबारकबाद दे देने चले आए थे। उसे फिर एक बार अंदर पड़ी माँ का ख्याल आया था तो दिल किया कि फूट फूट के रो दे। पहले कौन सी ज़िंदगी आसान थी जो अब और इम्तिहान आ गए थे ज़िंदगी में। पहले भी गुर्बत की वजह से लड़ाई होती रहती थी। कम आमदन कम आमद थी, घर का खर्चा पूरा न होता था तो लड़ाई का होना तो लाजिम था। वो अपनी उम्र के बच्चों से बहुत मुख्तलिफ थी। कमगो सहमी हुई सी। पहले तो वो हंस खेल लेती थी, मगर जब से समझ वाली हुई थी हंसी मजाक तो जैसे भूल गई थी। ऊपर से ये नया इम्तिहान। उसे हंसने की दिन उसे हंसे कई दिन हो गए थे, कितने ये शायद उसे भी याद न था। नेक्स्ट सीन। वो मीटिंग रूम में जाने के लिए ऑफिस से निकला। उसके हमराह लारा और हमाद थे। सब लोग अपने अपने कंप्यूटर्स के सामने बैठे काम में मशरूफ़ थे। तभी दाईं जानिब बैठे एक अजनबी चेहरे पे नज़र पड़ी थी। वो अपने स्टाफ के हर एक फ़र्द को जानता था। ये उसकी एक ख़ास सिफ़त गर्दानी थी गर्दानी जाती थी। उस चेहरे को वो आज पहली बार देख रहा था। उस चेहरे के साथ ही एक लड़की बैठी हुई थी जो उसके ऑफिस में तीन साल से काम कर रही थी, वो भी पाकिस्तान से ही थी, दीबा ज़ाकिर। आज उसके साथ एक और नया चेहरा नज़र आया था। काला छोटा सा स्कार्फ बांधा हुआ था गोल मटोल चेहरे पे, सफ़ेद रंगत, गोल मटोल सी आंखें, चेहरे पे एक अजीब तासुर था। हम्माद, who is she? उसने साथ चलते हम्माद से पूछा था जो उसे मीटिंग के एज एजेंडे से ब्रीफ कर रहा था। New employee from Pakistan, Hammad ने बताया। व्हाट? उससे पहले कि वो उस पर चीखता उसका फ़ोन बोल उठा था। Yes Mister Arif speaking, Arif बेरोबदार लहजे में कहा था। दो मिनट का दौरानिया था कम अज़ कम कॉल का। आरिफ समेत लारा और हम्माद भी वहीं खड़े थे और बॉस के अगले हुक्म के मुंतज़िर थे। Lara, call urgent meeting and Hammad you come with me. Arif ने कॉल से फ्री होके दोनों को हुक्मनामा जारी किया था। हम्माद आरिफ के हमराह उसके ऑफिस में दाखिल हुआ था। आरिफ ने अपना मोबाइल टेबल पे रखा था और हम्माद की तरफ मुड़ा जो मुंतज़िर खड़ा था। मेरे इल्म में लाए बगैर किसी को कंपनी में रखा गया है और कौन सा ऐसा अहम काम था, ना ही हमारी कंपनी को किसी नए एम्प्लॉय की ज़रूरत थी। आरिफ ने हम्माद से इस्तफ़सार किया था इस्तफ़सार किया था। सर, मुज्तबा मलिक के हुक्म पे। ये इसी हफ्ते न्यू पाकिस्तान से दुबई आई है। इन्होंने मुझे कहा था कि वो खुद आपसे कॉल पे बात करेंगे, मैं कंपनी की तरफ से वीज़ा इशू कर दूँ। तो उनकी हिदायत पे अमल करते हुए ये काम हुआ है, हम्माद ने बताया था। अच्छा, मेरी कॉफ़ी मेरी काफ़ी दिनों से बिज़ी रूटीन की वजह से बात नहीं हो पाई, मैं बात करता हूँ। आरिफ के माथे पे बल आए थे। ये अरबाज सर की बहन है, हम्माद ने एक और इत्तला दी थी। तभी एक बार फिर आरिफ के ऑफिस में रखा फ़ोन बजा था। ठीक है, मैं देखता हूँ। तुम लोग अभी मीटिंग की तैयारी करो। इंडियन क्लाइंट मिस्टर अर्जुन कुछ ही देर में हमें ज्वाइन करेंगे, आरिफ ने हम्माद से कहा। वो सर हिलाता बाहर निकल गया था और आरिफ चिंघाड़ते फ़ोन की तरफ मुतवज्जा हुआ। हेलो, आरिफ ने फ़ोन उठाते हुए कहा था। अस्सलाम वालेकुम आरिफ सर, मैं अरबाज बात कर रहा हूँ, कैसे हैं आप? फ़ोन में से आवाज़ उभरी थी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, तुम सुनाओ। शारजा ज़्यादा नहीं तुम्हें रास आ गया, आरिफ ने कहा था जिस पे अरबाज की हंसी गूंजी थी। शारजा का तो पता नहीं मगर न्यू फर्म ज़रूर रास आ गई है। एक गुड न्यूज़ है आपके लिए। जिस प्रोजेक्ट के लिए आप परेशान थे ना, वो हासिल करने में कामयाबी हो चुकी है। Malik construction and interior design. Arbaaz ने कहा। वेल डन मेरे चीते, बहुत अच्छी खबर सुनाई है। आरिब एक और कामयाबी पे मसरूर हुआ था। इस प्रोजेक्ट में उनकी न्यू फर्म को करोड़ों का फ़ायदा था, जो कि शारजाह में दो साल पहले खोली गई थी और अरबाज की ज़ेर निगरानी उसमें सब काम हो रहे थे। आरिब हफ्ते में एक बार शारजाह से ज़रूर चक्कर लगाता था। अरबाज उनका एक काबिल एतमाद बंदा था, अब से ही नहीं, शुरू से ही। यूं ही तो नहीं मलिक मुज्तबा ने उसको चुना था। खुदा की ज़ात का ख़ास करम है कि हम इस टारगेट को पूरा करने में कामयाब हुए हैं। एक और बात भी करनी थी आपसे, अरबाज ने कहा था। हाँ ज़रूर, बोलो, आरिब ने कहा था। शायद ये बात आपके इल्म में ना हो। दरअसल इस वीक ही मलिक साहब ने मेरी दरख्वास्त पे मेरी बहन को Dubai भेजा है। आपको वहाँ के हालात का बखूबी इल्म है और मेरे घरेलू हालात भी आपके सामने हैं, इसलिए मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाहता था। अरबाज ने तमहीद बांधी थी। आरिब अब ग्लोब की तरफ देखते हुए गुफ्तगू सुन रहा था। शारजाह में अभी मैं खुद मसरूफ़ हूँ काम में, ना ही दिन का पता चलता है और ना ही रात की खबर होती है, इसलिए उसे मैं कंपनी की पुरानी वर्कर दीबा ज़ाकिर के साथ रखवाया है ताकि नए माहौल में ज़्यादा मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। जैसे ही मैं इस प्रोजेक्ट से फ़ारिग होता हूँ तो पहली ही फुर्सत में उसको अपने पास ले आऊँगा। उम्मीद है कि आपको कोई मसला नहीं होगा। अरबाज मज़ीद बोला था। ठीक है, जब पापा इस काम में हैं तो मैं क्या कह सकता हूँ, और वैसे भी तुम तो बाबा के चौथे बेटे हो, आरिब ने कहा था, जिस बात पे दोनों का कहका पड़ा था। ये मलिक साहब का प्यार है, वरना मैं इस काबिल नहीं हूँ, अरबाज ने पूरे दिल से कहा था। वाकई में ही आजकल ऐसे लोग ना पैदा होते जा रहे हैं जो किसी के एहसान के बदले में उनके साथ एहसान करें। आजकल तो लोग अपने से कम लोगों को इंसान ही नहीं गर्दानते और अगर कोई अपनी काबिलियत पे आगे आने की कोशिश भी करे तो उनकी राह में रुकावटें हायल कर दी जाती हैं ताकि वो लोग उनके और उनके बच्चों से आगे ना बढ़ जाएं। मगर मलिक मुज्तबा का शुमार इन चंद लोगों में होता है जो लोगों की सलाहियतें को पहचानते हैं और उनके खैरख्वाह होने के साथ साथ उनकी हर मुमकिन मदद को खड़े होते हैं। अरबाज के साथ उन्होंने हमेशा एहसान का मामला किया था, जिसका बदला न सिर्फ अरबाज ने ज़ाती तौर पे चुकाया था, बल्कि उसके घर के अफराद भी इसमें शामिल हो गए थे। खैर, अब ज़्यादा फॉर्मल ना हो तुम, वरना बाबा ने मेरी क्लास ले लेनी है। आपकी सिस्टर को किस पो, पोस्ट पे बुलाया गया है, मुझे तो इसका भी नहीं पता। उनको जल्द ही उनकी सीट पे बैठा दिया जाएगा, उसकी फ़िक्र न करो। अगर कोई और काम हो तो बिला झिझक तुम हम्माद को बता देना, आरिब ने कहा था। दरअसल दरअसल मसला ये है कि अभी उसको टेक्निकल इतना कुछ पता नहीं है। वो अभी अपनी स्टडीज़ मुकम्मल कर रही थी जभी मैं वहाँ के हालात देखते हुए उसको यहाँ बुलवा लिया। इसलिए मुझे ज़्यादा परेशानी है कि कंपनी के लिए इनका इजाफ़ा फ़िलहाल फ़ायदेमंद ना हो पाएगा। अरहाब ने अरबाज ने कान खुजाते हुए असल वजह बताई थी। वहाँ के मामलात की संगीनी का इल्म मुझ तक भी वक्फा फ़ोक्ता पहुँचता रहता है। तुम्हारे ख़ानदान पहले ही हमारे लिए बहुत कुर्बानियाँ दे चुके हैं, जिस पे हम मशकूर हैं। तुम फ़िक्र मत करो, सब एम्प्लॉइज़ की तरह अब वो भी हमारी एम्प्लॉई है, उन्हें यहाँ किसी किस्म की कोई टेंशन न होगी। आरिब ने अपना माथा मसला था। आप मुझे शर्मिंदा ना करें, अरबाज ने कहा था। अरे नहीं यार, ऐसी बात नहीं है। चलो अभी मेरी मीटिंग है, मैं जल्द ही शारजा के शारजा आके मिलता हूँ तुमसे। तुमने एक दफ़ा फिर अपनी मेहनत से कंपनी को एक अहम प्रोजेक्ट लेके दिया, आरिब ने कहा था। चलें आप मीटिंग से फारिग हों, मैं आपको प्रोजेक्ट फाइल्स ईमेल कर देता हूँ। अरबाज ने टाइम पे नज़र डालती डाली थी। ये पिछले सालों से लेके अब तक आरिब के साथ होने वाली पहली तवील गुफ्तगू थी जो कि दफ्तरी मामलात से हटके थी। खुदा हाफिज़, आरिब ने कहा था। फ़ोन रखते कलाई पे बंधी घड़ी पर नज़र दौड़ाई थी। कुर्सी से खड़ा हुआ मोबाइल पकड़ा और ऑफिस से बाहर निकला था। चलते चलते नज़र इसी टेबल पर डाली थी जहां वो अजनबी चेहरा बैठा था, मगर अब वो टेबल खाली थी। वो सर झटकता आगे बढ़ा था। नेक्स्ट सीन। जमशेद गवर्नमेंट का एक मामूली सा मुलाजिम था जिसकी शादी जुबैदा नामी खातून से हुई थी। उनके तीन बच्चे थे, बड़ा अरबाज, उससे छोटी बेटी अनाब और सबसे छोटा बेटा अली। अरबाज की उम्र अठारह साल की थी, जो कि गांव के मलिकों के घर काम करता था और साथ अपनी पढ़ाई भी कर रहा था। ये मलिकों की नर्म दिली थी कि वो उसे पढ़ा रहे थे। वो बी कॉम कर रहा था। फिर आती थी अनाब, जो पंद्रह साल की थी और सबसे छोटा अली, जो बारह साल का था और स्कूल जाता था। उनके घर की ज़रूरियात पूरी करने के लिए बाप की आमदन भी कम पड़ जाती थी। अरबाज की कुछ तनख्वाह।
पढ़ाई पे लग जाती थी, कुछ भाई बहन की पढ़ाई में लगा देता था। यूं ही लड़ते झगड़ते उनकी ज़िंदगी गुजर रही थी। तभी ही एक दिन जमशेद ने नई शादी का शोशा छोड़ा और नई बीवी नीलम और उसके जवान बेटे शाकिब को लेकर घर आन पहुंचा था। नेक्स्ट सीन। वो स्कूल का काम कर रही थी, तभी उसका छोटा भाई अली बाहर से खेलता आया था। उसके हाथ गंदे थे। वो गलती से छोटे से बरामदे में पड़ी मेज़ की तरफ गया जहां नई मामा नीलम के कपड़े उसकी बहन ने इस्त्री करके रखे थे। उसके हाथ गलती से कपड़े पर लग गए। तभी नीलम बाहर आई थी। अपने कपड़ों पर दाग देखकर वो आग बगोला हो गई थी। आगे बढ़ी और अली के मुंह पे थप्पड़ मारा था। वो भी भाई की देखकर भाई को देख के सब छोड़ उसकी तरफ आई थी। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई दो टके के लड़के मेरे कपड़ों को हाथ लगाने की? नीलम बरस रही थी उस छोटे से बच्चे पे, साथ हाथ भी चल रहे थे। आंटी मैं धो दूंगी, आप उसको मत मारें, छोड़ दें प्लीज़। वो रोते हुए अपने भाई को बचाने के लिए आगे बढ़ी थी। साथ ही उसकी नज़र बरामदे में बिछी हुई चारपाई पे पड़ी थी जहां उसकी माँ बीमार पड़ी हुई थी। वो अपनी बेबसी पे आंसू बहा रही थी, मगर बेबस थी। अगर कुछ कहती या करती तो इस औरत ने जमशेद के हाथ फिर जलील करवा देना था। आजकल तो वो तलाक देने वाली धमकियों पे भी उतरा हुआ था और यहाँ उसके ज़ब्त की हद थी। वो हर जुल्म और जब्र सहने को तैयार थी, मगर उम्र के इस हिस्से में तलाक कभी भी नहीं। वो ज़ब्त से आंखें भींच गई थी। भाई को बचाने के लिए रोती मचलती हुई बहन को भी एक थप्पड़ लगाया था और उसके भाई को छोड़ दिया जो हक्का बक्का सब देख रहा था। रो रो के उसने बुरा हाल कर लिया था। खबरदार अगर आज के बाद तुम मुझे अपने इर्द गिर्द नजर आए। नीलम नीलम आंखों में हिकारत लिए कहती अंदर बढ़ गई थी और वो खुद भी रोते हुए अपने छोटे से भाई को चुप करवाने के जतन करने लगी थी। नेक्स्ट सीन। शाम में जब आराम फरमा के हवास कुछ बहाल हुए थे और भूख से हालत ख़राब हुई थी तो नीचे को भागी थी। मामा खाना दे दें, बहुत भूख लगी है। आप मेरे साथ सौतेली वाला सलूक क्यों करती हैं? रबाब आते ही ऊट पटांग बोलना शुरू हो गई थी और धप से तख्त के सामने पड़े सोफे पर बैठी थी। बिल्किस बेगम जो तक जो तस्बीह कर रही थी उसको घूर के रह गई। कोई अकल शर्म बाकी बची है कि सारी ख़त्म हो गई है? कोई तौर तरीका सीख लो, गज़ब खुदा का। आज भी मेहमानों के सामने तुम्हारी वजह से इतनी सुबकी हुई। वो शुरू हो चुकी थी। मैं तुम्हारी इन्हीं आदतों की वजह से परेशान हूँ।
हर वक्त बच्ची बनी रहती हो। बाप और भाई के लाड ने तुम्हारा दिमाग आसमानों पे पहुंचा दिया है। बिल्किस मेकअप बेगम का मूड सख्त खराब था। अच्छा ना मामा, अब कुछ खाने को दे दें, ताने बाद में सुन लूंगी। सुबह से भूखी हूँ। रबाब रुहासी हुई थी। मजीद डांट से बचने का ये ही एक हरबा था जो कारगर साबित हुआ था और वो उसे घूरते हुए किचन की तरफ मुलाजमा की तलाश में बढ़ गई थी। आपकी सास नज़र नहीं आ रही, कहाँ गई हैं? रबाब ने पीछे से ऊंची आवाज़ में पूछा था। रबाब शर्म कर लो, दादी हैं वो तुम्हारी, उन्होंने वहीं से घूरते हुए कहा था। तभी पीछे से रबाब की कमर पर किसी ने धप रसीद की थी। हाय जालिम दादी, मार डाला। रबाब को अब उन हाथों की पहचान हो चुकी थी तो फौरन चिल्लाते हुए बोली, मैं इधर ही हूँ, तुम्हें भेज के ही कहीं जाऊंगी, तू फिक्र न कर, नहीं मैं मरती इतनी जल्दी। वो कहते हुए अपने तख्त की तरफ बढ़ी थी। हाय मरे आपके दुश्मन, दादी आपको तो मेरी उम्र भी लग जाए। रबाब फट उठी थी और उनके गले लगी प्यार से बोली, चल पगली, ऐसे नहीं बोलते, तुझे अल्लाह लंबी उम्र दे। उन्होंने अपनी लाडली पोती की पेशानी चूमते हुए कहा था। उनको पता था कि नोक झोंक अपनी जगह, मगर जब कभी उनको मामूली सा भी तकलीफ होती थी तो रबाब की जान पे बन जाती थी। दोनों का लाड ऐसा ही था। हर इंसान का प्यार करने का और जताने का अंदाज मुख्तलिफ होता है। आपके बगैर मैंने वो ज़िंदगी क्या करनी भला पार्टनर, रबाब ने आंख दबाते हुए उनको कहा था। पीछे हट, मेरा सांस निकला निकल रहा है, उन्होंने जानबूझ के कहते उसे हटाया था। वो अब उनके साथ लगी तख्त पर ही बैठ गई थी। आज मीटर क्यों घुमा हुआ था और यूनिवर्सिटी से भी जल्दी आ गई थी? दादी ने पूछा था। ओहो, फिर याद करा दें आप। था एक मगरूर, नकचढ़ा, खड़ूस और घूमा हुआ इंसान जो अब बदकिस्मती से मेरा प्रोफेसर है। पहले दिन ही मेरी इंसल्ट कर दी थी। और आपको पता है मुझे वो किसकी तरह लगा? बल्कि वो ही होंगे वो जो वो अब फिर पुरानी जून में वापस आते आते हुए बोली थी। प्रोफेसर से याद आया, वो आज आरिफ का दोस्त इर्तज़ा आया था। दादी ने रबाब की बात काटते हुए कहा। व्हाट? कब कब आए थे वो? रबाब को अब अपने शक की तस्दीक होते लगी थी। तभी जब तुम बदतमीजी के सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए उसकी माँ और उसको सलाम किए बगैर ऊपर चली गई थी दोपहर में, दादी ने धमका के कहा था। ओ मई, मैं तो पक्का गई। रबाब ने दोनों हाथ मुँह पे रखे थे। तुम्हें क्यों सांप सूंघ गया? वो भी यहाँ वापस आ गए हैं फिर यहाँ ही किसी यूनिवर्सिटी में उसकी जॉब हुई है। दादी ने इर्तजा बुलेटिन सुनाया था। यहाँ की किसी नहीं, बल्कि वो मेरी ही यूनिवर्सिटी में उनकी जॉब लगी है, रबाब ने दादी को इतला दी थी। हाँ तो अच्छी बात है ना, ये तो तुम्हारी क्यों हवाइयाँ उड़ी हुई हैं? रबाब की परेशान सूरत देख के पूछा था। क्योंकि इस प्रोफेसर ने ही आज मुझे डांट पड़ाई है, रबाब ने दादी को इतला दी थी और तखत से उठ के सामने सोफे पे आके बैठी थी। रबाब, कुछ तो अकल के नाखून लो, इतना इतना प्यारा बच्चा है वो, मगर तुमसे कोई भेद नहीं। अपना मुँह खोलने से पहले कुछ सोच लिया करो, दादी ने उसे लताड़ा था। इतने में बिल्किस बेगम हाथ में ट्रे उठाए किचन से आती नज़र आई थी। रबाब सोफे पे दबी बैठी हुई थी। कुछ लम्हे पहले की सारी ताजगी खाक हो चुकी थी। मुँह पे मफलर डाला हुआ था, सिर्फ़ आँखें नज़र आ रही थी। ये लो, खाओ अब, यूँ क्यों बैठी हो? बिल्किस ने उसे चुप बैठे देखते इस्तफसार किया था। भाई बिल्किस बानो, मुबारक हो, खुदा ने हमारी सुन ली, कोई इसको काबू करने वाला भी भेज दिया है। दादी कब चुप रहने वाली थी, वो तो उसकी कैफियत से लुत्फ लुत्फ़ अंदोज हो रही थी। रबाब ने माँ के सामने दादी की मिन्नत के लिए मुँह रुहासी बनाते हुए इल्तजा की थी। कैसी मुबारक अम्मा? बिल्किस बेगम ने उलझे हुए पूछा था। आ, कुछ नहीं कुछ नहीं मामा, दादी तो बस यूँ ही। आप बताएँ, भैया से बात हुई? रबाब ने मौजू बदला बदला, क्योंकि अगर उनको पता चल जाता तो शामत पक्की थी। हाँ होती हुई थी, वो मशरूफ़ ही इतना होता है, बस दो मिनट के लिए कॉल कर पाता है, बिल्किस बेगम ने कहा था। अल्लाह मेरे बच्चे को ज़िंदगी दे, बहुत ही मेहनती बच्चा है मेरा, इतने कम अरसे में अपना एक नाम बना लिया है, माशा अल्लाह। दादी ने भी अपने होनहार पोते को बलाएँ ली थी, वो था ही इतना काबिल और हुनरमंद। एक ये ना हंजार है, हर किसी के नाक में दम किया हुआ है। दादी ने सैंडविच और चाय से इंसाफ करते रबाब को घूरा था। इसमें भी आप तीनों का ही हाथ है, मजाल है जो आप और इसके बाप भाई मुझे इसको कुछ कह लेने दें। बच्ची है बच्ची है कहते कहते सर पर बैठा रखा है। इस उम्र की लड़कियों के बिल्किस बेगम का पसंदीदा मौजू शुरू हो चुका था। उस पर रबाब के साथ साथ दादी ने भी पहलू बदला था। हाँ, इसकी उम्र की लड़कियों के चार चार बच्चे हैं, सारा ससुराल अपने नाजुक कांधों पे उठाया हुआ है, एक टांग पे खड़ी रहती हैं, मजाल है जो उफ कर जाएँ, यही ना?
मुझे, मुझ प्यारी माँ ये सब लाइन्स हिफ्ज़ हो चुकी हैं। मुझे प्यारी माँ ये सब लाइन्स हिफ्ज़ हो चुकी हैं। रबाब ने उनका जुमला उचका था। तो सुन ले, मैं अभी खुद बच्ची हूँ और मेरी ससुराल ना तो इतनी बड़ी होगी, ना ही इतनी भारी कि मुझे कंधों पे उठानी पड़े। एक टांग पे भला क्यों खड़ी हूँ मैं? मेरी दूसरी भी तो है ना, और मेरे वो होंगे ना मुझे हर काम में सपोर्ट करने वाले। रबाब खिल खिलखिलाते हुए अपना जुमला पूरा करते ट्रे उठाते हुए ऊपर की तरफ भागी थी, क्योंकि माँ के खूंखार आंखों में अपने लिए आने वाला गुस्सा देख चुकी थी। क्योंकि दादी कहती हैं, मुझे मुझे लेने एक राजा आएगा, मेरे ख्वाबों का शहजादा, रबाब ने सीढ़ी से खड़े होके कहा था और मसरूसी ऊपर भाग गई थी। बिल्किस बेगम ने एक शिकवा भरी निगाह अपनी सास पे डाली थी, जो अपनी पोती को बजा सपोर्ट कर रही थी। मुझे क्यों घूर रही हो बहू? शहजादी को लेने शहजादा ही आता है ना, उन्होंने अपने दफा के लिए कहा था। अम्मा मुझे डर लगता है, आप उसे यूं ख्वाब मत दिखाएं। हर माँ बाप अपनी बेटियों के लिए अच्छा सोचते हैं कि उनको बेहतरीन मिले, मगर उनके हाथ में बेटियों के नसीब तो नहीं होते ना, वरना आज दुनिया में कोई बेटी दुखी न होती। मैं नहीं चाहती कि हम उसे ख्वाब दिखा के उस दुनिया की हकीकत से गाफिल कर दें, बिल्किस बेगम ने नम आवाज़ में कहा था। खुदा से दुआ मांगा करो बिल्किस, सब बेहतर होगा, मेरा मौला बी जान उदास लहजे में बोली थी। नेक्स्ट सीन। वक्त आगे बढ़ता गया था। नीलम खुल के सामने आ, आती गई थी। नीलम इन पे दायरा इन पे दायरा ज़िंदगी तंग करती गई थी। जमशेद, जुबैदा पहली बीवी की बीमारी के बावजूद भी उस पे ताने और तंज करने से बाज न आता था। अब तो मारपीट तक बात आन पहुंची थी। पहले तो मामूली बीमार थी, मगर फालिज के अटैक से जुबैदा बेसहारा बिस्तर पे पड़ गई थी। अरबाज जो चंद पैसे घर पे देता था ताकि उसकी माँ की दवाई आ सके, आज मिल वो पैसे भी नीलम के पास चले जाते थे, इसलिए उसकी माँ की दवाइयों का सिलसिला बंद हो गया था। वो यूं ही अपनी ज़िंदगी के बचे कुचे दिन पूरे कर रही थी। नीलम का बेटा शाकिब जो कि सोलह साल का था, बड़ी सोहबत में उठने बैठने लगा था। अरबाज चाहने के बावजूद भी कुछ नहीं कर पा रहा था अपने घर वालों के लिए, सिवाय बाप से लड़ने के। मगर बाद में बाप का गुस्सा उसकी बहन और माँ पे निकलता था। अरबाज अब अपनी पढ़ाई करके कुछ बनना चाहता था। इससे बेबस रोती माँ, मासूम बहन और मजलूम भाई देखा न जाता था। ज़िंदगी आगे बढ़ती गई। नाबी भी सारा दिन मशीनों की तरह घर के काम, नीलम की खातिरदारी और माँ की तीमारदारी में लगी रहती थी। साथ में पढ़ाई भी करती थी। उसके लिए ये ही बहुत था कि उसे स्कूल जाने की इजाज़त थी। नेक्स्ट सीन। मीटिंग से फारिग होके जब वो रूम में आया तो हमाद भी साथ था। मिस्टर अर्जुन हमारे काम से खुश हैं। पेमेंट के सारे मामलात तय पा गए हैं। काम भी बस आखिरी मराहिल में है। अब उन्होंने अपने अपने अपनी बिल्डिंग के डिज़ाइन में लास्ट में कुछ तब्दीलियाँ करवाई हैं बस, हम्माद ने कहा था। हम्म ठीक है। साइट पे इंस्पेक्शन टीम को भेज के काम की क्वालिटी चेक करवा लेना। मेरा एक आध दिन में शारजा जाने का प्लान है। न्यू प्रोजेक्ट मिल चुका है तो मुझे वहाँ फाइनल करने जाना है। आरिब ने अपनी कुर्सी संभाली और पानी का ग्लास मुंह को लगाया। गुड न्यूज़ है ये तो कंपनी के लिए। ये आरिब की एक बेहतरीन कंपनियों में से एक कंपनी है जिसके साथ वो प्रोजेक्ट फाइनल हुआ है, अरबाज ने कहा था। हाँ अच्छा सुनो, याद आया वो जो एम्प्लॉय पाकिस्तान से आई हैं उनका क्या करना है अब? किस पोस्ट पे उनको काम करवाना है? आरिब ने अपनी रुखसार को हल्का सा अपने दाएं हाथ के अंगूठे से खुजाया था। फिलहाल तो उनको इंस्पेक्शन टीम की मेंबर दीबा जाकिर के साथ एडजस्ट किया गया है कि वो उनसे काम सीख लें। अब आप जैसा चाहें, हम्माद ने आगाह किया था। ऑलराइट, तुम ऐसा करो उनकी सीवी मुझे फॉरवर्ड कर दो ताकि मैं उनकी डिग्री चेक कर सकूं, फिर कोई फैसला करते हैं कि क्या करना है, आरिब ने कहा था। तभी लारा फाइल्स उठाए अंदर दाखिल हुई थी। Sir need your signatures, Lara ने कहा था। यस श्योर, आरिब ने सामने रखे होल्डर से पेन निकाला था और टेबल पर फाइल्स पर नज़र डालता साइन करने लगा जो लारा एक एक करके रख रही थी। Okay guys, it's lunch time, you can go now, Arib ने घड़ी पर नज़र दौड़ाते हुए कहा था। Sir Arib, your meeting with Sheikh Ismail in evening, Lara ने उसे आगाह किया था। Okay, make sure presentation would be impressive, blunders not acceptable, be on time and go now, Arib ने दोनों से कहा था और फाइल खोल के अपने सामने रखी थी। So this is the end of this episode. Stay connected for more one. Goodbye.